हेलो एवरीवन, अगर आप इस बार 12th class geography यानी भूगोल का एग्जाम देने वाले हैं तो आपके लिए क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, क्योंकि आज की इस क्लास में हम लोग geography का इंपॉर्टेंट model set cover करने वाले हैं और इस मॉडल सेट में जितने भी सारे क्वेश्चन कवर करने वाले हैं ये सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन है। जी हाँ, क्योंकि आपको यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन डायरेक्टली बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो आपको क्लास को लास्ट तक देखना है और आप-, आपको क्लास को किसी भी हाल में स्किप नहीं करना है। जी हाँ, क्योंकि मैंने आपको बता दिया था कि मैं वही क्लासेस आपके लिए लेके आता हूँ जो आपको बोर्ड एग्जाम में पूछने के चांसेस हैं। तो आपको क्लास क्लास तक बने रहना है। अगर आपको आंसर पता है तो आपको साथ साथ में आंसर बताते चलना है, अगर नहीं पता है तो आपको नोट कर लेना या स्क्रीनशॉट ले लेना। जी हाँ, अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो आपको लाइक कर देना, अपने दोस्तों में आपको शेयर कर देना और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि जितनी भी क्लासेस हो सबका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। जी हाँ, और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आपको लिंक को क्लिक करके जुड़ जाना है और मैंने लाइव कमेंट में भी पिन कर दिया, आप वहाँ से भी डायरेक्टली जुड़ सकते हैं और जुड़ के जो भी डाउट्स हो, जो भी क्वेश्चन हो वहाँ से पूछ सकते हैं और वहाँ से क्लियर कर सकते हैं। जी हाँ, और जितनी भी क्लासेस होती है सबका लिंक टेलीग्राम पर डाल दिया जाता है, आप वहाँ टाइम पर क्लास को अटेंड कर सकते हैं। चलिए तो बिना टाइम को वेस्ट किए हम लोग क्लास की ओर चलते हैं। जी हाँ, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन स्क्रीन पे है और आपको कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बताने हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन नंबर वन में, अंकलेश्वर किस खनिज का क्षेत्र है? जी हाँ, तो अंकलेश्वर कौन से खनिज का क्षेत्र है वो आपको कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बताना है कौन सा ऑप्शन होगा। वेरी गुड, यहाँ पे सबने आंसर बी दिया है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी पेट्रोलियम का क्षेत्र है। चलिए अब इसी तरह क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित में कौन पश्चिमी भारत की नदी बेसिन है? जी हाँ, कौन पश्चिमी भारत की नदी बेसिन है? तो यहाँ पे टू में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, नहीं माही बेसिन। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, इसी तरह क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन नंबर थ्री में, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर है? जी हाँ, तो ये परियोजना किस नदी पर है? यहाँ पे थ्री में ऑप्शन नंबर ए यानी नर्मदा नदी पर है। वेरी गुड, तो इसी तरह आप लोग क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन नंबर फोर में और राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा होगा। भारत में प्रथम नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थापित की गई। जी हाँ, तो कहाँ की गई थी? तो यहाँ पे फोर में ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, तारापुर में की गई थी। अब क्वेश्चन नंबर फाइव को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, किस पर्वत पर ऊटी पर्यटक केंद्र अवस्थित है? जी हाँ, कौन सा पर्वत है? तो यहाँ पे फाइव का right answer option number B correct हो जाएगा। जी हाँ, नीलगिरी पर्वत पर। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोला जा रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में तूतीकोरिन पत्तन स्थित है। जी हाँ, तो किस राज्य में तूतीकोरिन पत्तन स्थित है? तो यहाँ पे सिक्स में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, तमिलनाडु में। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिए क्या बोला जाए क्वेश्चन नंबर सेवन में, निम्नलिखित में से कौन नगर समुद्र तट पर स्थित नहीं है? जी हाँ, तो यहाँ पे कौन सा नगर है? तो सेवन का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, नहीं आगरा। चलिए इसी तरह क्वेश्चन नंबर एट देखिए क्या बोला जाए क्वेश्चन नंबर एट में और राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। इनमें कौन पर्यटन नगर नहीं है? जी हाँ, कौन यहाँ पे पर्यटन नगर नहीं है? तो एट में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं अंकलेश्वर। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोला जा रहा है, किस नगरीय क्षेत्र में प्रवासी जनसंख्या का अंश सर्वाधिक है? जी हाँ, कौन सा नगरीय क्षेत्र है? तो यहाँ पे नाइन में ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं मुंबई। अब क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे टेन क्या बोला जा रहा है टेन में, किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? जी हाँ, कौन सा राज्य है? यहाँ पे टेन में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, नहीं केरल में।
चलिए अब उसी तरह क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखिए, क्या बोला जाए क्वेश्चन नंबर इलेवन में, और राइट आंसर बताइए। तमिलनाडु में कौन भाषाई परिवार प्रमुख है? जी हाँ, कौन सा भाषाई परिवार प्रमुख है तमिलनाडु में? यहाँ पे इलेवन में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं द्रविड़। चलिए आप देख लेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या बोला जाए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। चलिए तो राइट आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में कौन सा होगा। इनमें से किस राज्य की जनसंख्या सबसे अधिक है? जी हाँ, तो किस राज्य की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो ट्वेल्व में ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, यानी सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं उड़ीसा। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है। थर्टीन में क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन है? जी हाँ, कौन भारत का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से? तो थर्टीन में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं राजस्थान। चलिए आप क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए क्या है फोर्टीन में। निम्नलिखित में कौन राजधानी नगर है? जी हाँ, कौन यहाँ पे राजधानी नगर है? तो फोर्टीन में राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, रायपुर। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए क्या बोला जा रहा है फिफ्टीन में। मेगा नगर की जनसंख्या कितनी होती है? जी हाँ, तो कितनी होती है? तो फिफ्टीन में ऑप्शन में बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं पचास लाख से अधिक होती है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए क्या बोला जाए सिक्सटीन में। भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क है। जी हाँ, कौन सी सड़क है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग। चलिए तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए क्या बोला जा रहा है। चलिए आपको शायद दिख नहीं रहा होगा, कोई बात नहीं, मैं बोल रहा हूँ तो आप ध्यान से सुनिए। अम्ल वर्षा का कारण है। जी हाँ, तो कौन अम्ल वर्षा का कारण है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं वायु प्रदूषण। चलिए थोड़ा फोटो क्लियर नहीं आया, कोई बात नहीं, आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। चलिए आप क्वेश्चन नंबर एटीन को देख लीजिएगा क्या बोला जाए क्वेश्चन नंबर एटीन में, और राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इंटरनेट पर किस देश का स्वामित्व है? जी हाँ, तो किस देश का स्वामित्व है? एटीन में right answer option number B correct हो जाएगा, नहीं अमेरिका का। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देख लेंगे हम क्या है नाइनटीन में। राइन जलमार्ग जोड़ती है। जी हाँ, तो राइन जलमार्ग किसको जोड़ती है? तो नाइनटीन में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं जर्मनी को नीदरलैंड से जोड़ती है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए क्या बोला जा रहा है। संदेशों का आदान प्रदान कहलाता है। जी हाँ, तो क्या कहलाता है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं संचार कहलाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लीजिए अब क्या बोला जा रहा है। निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में सड़कों का घनत्व अधिक है? जी हाँ, तो कौन सा राज्य है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं केरल में। चलिए आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देख लेंगे हम लोग क्या बोला जाए ट्वेंटी टू में। किस नगर में रेलगाड़ी जमीन के अंदर सुरंग में चलती है? जी हाँ, तो कौन से नगर में चलती है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं कोलकाता में चलती है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। जी हाँ, क्या बोला जाए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में। चलिए तो राइट आंसर जरूर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। पिन कोड छः से प्रारंभ हो तो पत्र कहाँ भेजा जाएगा? जी हाँ, तो अगर पिन कोड छः से प्रारंभ होगा तो पत्र कहाँ भेजा जाएगा? तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री में ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड, बी करेक्ट हो जाएगा, केरल भेजा जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन ट्वेंटी फोर देखिए क्या है। भारत में प्रमुख पत्तनों की संख्या है। जी हाँ, तो भारत में कितने प्रमुख पत्तन है? तो ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं बारह है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देख लीजिए क्या बोला जाए ट्वेंटी फाइव में। मोहाली सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क कहाँ स्थित है? जी हाँ, तो कहाँ स्थित है? तो ट्वेंटी फाइव में ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? नहीं एक करेक्ट हो जाए, चंडीगढ़ में स्थित है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स क्या बोला जा रहा है।
सोलापुर किस उद्योग के लिए जाना जाता है? जी हाँ, तो कौन से उद्योग के लिए जाना जाता है? तो ट्वेंटी सिक्स में ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं सूती वस्त्र के लिए। चलिए आप देख लेंगे next question, question number twenty seven क्या है? ट्वेंटी सेवन में सूती कपड़ा उद्योग में सबसे अधिक उन्नत राज्य कौन है? जी हाँ, कौन सबसे अधिक उन्नत राज्य है? तो ट्वेंटी सेवन में ऑप्शन में बी करेक्ट हो जाएगा, यानी महाराष्ट्र। चलिए आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखिए क्या है, इनमें कौन कोयला क्षेत्र महानदी घाटी में है? जी हाँ, कौन सा कोयला क्षेत्र है जो महानदी घाटी में है? तो ट्वेंटी एट में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं कोरबा क्षेत्र है। चलिए देख लीजिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या है? ट्वेंटी नाइन में रत्नागिरी किस राज्य का खनिज है? जी हाँ, कौन से राज्य का खनिज है रत्नागिरी? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं महाराष्ट्र का। चलिए आप क्वेश्चन थर्टी देखिए क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन थर्टी में, इनमें से कौन राज्य कोयले का अधिक उत्पादक है? जी हाँ, तो कौन सा राज्य है? तो थर्टी में राइट आंसर बताना है आपको। तो यहाँ पे बिल्कुल ऑप्शन में बी करेक्ट हो जाने झारखंड। चलिए आप क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, भारत में सर्वाधिक सोना किस राज्य में पाया जाता है? जी हाँ, नहीं कौन सा राज्य है जहाँ पे सर्वाधिक सोना पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं कर्नाटक में। चलिए आप क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देख लेंगे हम लोग क्या बोला जा रहा है थर्टी टू में। चलिए राइट आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में, निम्नलिखित में से कौन सा देश कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक है? जी हाँ, तो कौन सा देश है? तो यहाँ पे थर्टी टू में ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं चीन। चलिए आप क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए क्या है, रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में है? जी हाँ, तो किस राज्य में अवस्थित है ये? तो थर्टी थ्री में ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड, यानी ए आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, राजस्थान में है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखिए क्या है, दुर्ग लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र है। जी हाँ, तो किस राज्य में है दुर्ग? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जानी, छत्तीसगढ़ में है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए क्या बोला जा रहा है, डिटर्जेंट इनमें से किस वर्ग में आता है? जी हाँ, तो कौन से वर्ग में आता है डिटर्जेंट? तो यहाँ पे थर्टी फाइव में ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं पेट्रोलियम उत्पाद में आता है। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए क्या बोला जा रहा है थर्टी सिक्स में, वेरी गुड, तो राइट आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। घन किलोमीटर में दी गई निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या भारत में कुल वार्षिक वर्षा दर्शाती है? जी हाँ, कौन सी यहाँ पे संख्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन में बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं चार हजार। चलिए आप क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित नदियों में किसमें सबसे अधिक पुनः पूर्ति योग्य भौम जल संसाधन है? जी हाँ, तो कौन सी नदी है? यहाँ पे राइट आंसर बताना है। तो थर्टी सेवन में ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड, यानी एक करेक्ट हो जाएगा, नहीं गंगा नदी है। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या बोला था थर्टी एट में, और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली प्रसिद्ध है। जी हाँ, तो किस राज्य में प्रसिद्ध है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं मेघालय में प्रसिद्ध है। चलिए इसी तरह देख लेंगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या है थर्टी नाइन में, इनमें से किस राज्य में प्रति हेक्टेयर चावल का उत्पादन सर्वाधिक है? जी हाँ, तो कौन सा राज्य है? तो यहाँ पे थर्टी नाइन में आपको राइट आंसर बताने हैं। थर्टी नाइन में ऑप्शन में भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, नहीं किसमें है? तमिलनाडु में है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी क्या बोला जा रहा है फोर्टी में, राइट आंसर बताइए। देश की सकल आय में कृषि का योगदान है। जी हाँ, तो कृषि का योगदान कितना है? तो फोर्टी में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जी हाँ, पच्चीस प्रतिशत है। चलिए अब देख लेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन क्या है। फोर्टी वन में निम्नलिखित में से कौन सा एक भौगोलिक सूचना का स्रोत नहीं है? तो कौन सा यहाँ पे एक भौगोलिक सूचना का स्रोत नहीं है, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? यानी ऑप्शन नंबर सी चंद्रमा से चट्टानों पदार्थ के नमूने, ये क्या है, यानी भौगोलिक सूचना का स्रोत नहीं है। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू क्या बोला जा रहा है, नव निश्चयवाद से संबंधित कौन है? जी हाँ, कौन नव निश्चयवाद से संबंधित है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगी, टेलर यानी ग्रिफिथ टेलर। चलिए इसी तरह देख लेंगे next question, question number forty three. जी हाँ, क्या बोला जा रहा है फोर्टी थ्री में, भारतीय रेल प्रणाली को कितने मंडल में विभाजित किया गया है? जी हाँ, तो कितने मंडलों में विभाजित किया गया है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाए, इनमें से कोई नहीं। जी हाँ, क्योंकि यहाँ पे कोई सा ऑप्शन नहीं है, सत्रह मंडल में विभाजित किया गया है। चलिए देख लेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर क्या बोला जा रहा है, सऊदी अरब में किस दिशा के क्षेत्र में सबसे घनी आबादी प्राचीन काल से ही है? जी हाँ, कौन सा दिशा क्षेत्र है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, नहीं पश्चिमी दिशा क्षेत्र में। चलिए देख लीजिए अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव क्या बोला जा रहा है। फोर्टी फाइव में डॉक्टर महबूबुल हक मूल निवासी थे। जी हाँ, तो वो किस देश के थे? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाने, पाकिस्तान के थे। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स देख लीजिए, खरीफ फसल की कृषि ऋतु क्या है? जी हाँ, तो कृषि ऋतु क्या है खरीफ फसल की? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं जून से सितंबर। चलिए देख लेंगे आप क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन क्या बोला जा रहा है फोर्टी सेवन में। चलिए तो राइट आंसर जरूर बताइए कौन सा करेक्ट होगा यहाँ पे। निम्नलिखित में कौन कृषि आधारित उत्पाद नहीं है? तो कौन सा कृषि आधारित नहीं है? यहाँ पे right answer option number B हो जाएगा, नहीं नमक। चलिए आप क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखिए क्या बोला जा रहा है, कृषि के अंतर्गत हम इनमें से किसे लेते हैं? जी हाँ, तो किसको लेते हैं? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाने, इनमें से सभी को लेते हैं। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन क्या बोला जा रहा है। फोर्टी नाइन में भारत में नगरीय आबादी है। जी हाँ, कितनी नगरीय आबादी है भारत में? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं थर्टी वन परसेंट। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखेंगे क्या बोला जा रहा है फिफ्टी में, और आप लोग राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। विश्व के कुल रेल मार्ग लगभग 40 प्रतिशत किस महादेश में पाया जाता है? जी हाँ, कौन से महादेश में पाया जाता है? फिफ्टी का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं उत्तरी अमेरिका में। जी हाँ, जी हाँ, अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है तो आपको लाइक करना है, अपने दोस्तों में आपको शेयर कर देना है, और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि जितनी भी क्लासेस हो सबका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके और टाइम पे आप क्लास को अटेंड कर सके। जी हाँ, और बता दो कि आपको इस क्लास को अभी लास्ट तक देखना है, क्योंकि हम लोग सेवेंटी क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। जैसा कि मैंने आपको बता दिया, ये सेवेंटी क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन है, आपको यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाएंगे। जी हाँ, तो आपको सारे क्वेश्चन को देख लेना जरूरी है और आपको लिंक को क्लिक करके टेलीग्राम में जुड़ जाना है। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक डाल दिया गया और मैंने लाइव कमेंट में भी प्रिंट कर दिया है, वहाँ पे आपको जुड़ जाना है। जी हाँ, क्योंकि मैं क्लास का लिंक क्लास होने से पहले वहीं पर डालता हूँ, तो आपको वहाँ पे जुड़ जाना है टाइम पे क्लास को करने के लिए। फिलहाल अभी हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन फिफ्टी वन देखेंगे और आप लोग साथ साथ में कमेंट बॉक्स में आंसर बताते चलिएगा कौन सा करेक्ट होगा। चलिए तो क्वेश्चन फिफ्टी वन स्क्रीन पे है, क्या बोला जा रहा है, रेशम मार्ग रोम को किस देश से जोड़ता है? जी हाँ, किस देश से जोड़ता है? यहाँ पे फिफ्टी वन का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा, नहीं चीन से जोड़ता है। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, गैट का गठन कब किया गया था? जी हाँ, तो कब किया गया था गैट का गठन? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाए उन्नीस सौ अड़तालीस में। अब देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री क्या है, इस वर्ष गैट को विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में रूपांतरित कर दिया गया था। जी हाँ, तो किस वर्ष किया गया था? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जानी उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर क्या बोला जा रहा है, सड़क की तिराहे पर किस आकार की बस्ती विकसित होती है? जी हाँ, तो किस आकार की बस्ती विकसित होती है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं टी आकार की बस्ती। चलिए अब क्वेश्चन फिफ्टी फाइव देखिए क्या बोला जा रहा है फिफ्टी फाइव में, जहाँ पर दो मार्ग आकर तीसरे मार्ग मिलते हैं वहाँ किस आकार की बस्ती विकसित होती है? जी हाँ, तो किस आकार की बस्ती विकसित होती है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं वाई आकार की बस्ती। अब देख लीजिए अभी क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स क्या बोला जा रहा है, कैनबेरा किस देश में स्थित है? जी हाँ, तो किस देश में कैनबेरा स्थित है? यहाँ पे फिफ्टी सिक्स में राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड, ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं ऑस्ट्रेलिया में। चलिए देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन क्या बोला जा रहा है, मानव विकास सूचकांक में भारत के निम्नलिखित राज्यों में किसकी कोटि उच्चतम है? जी हाँ, तो किसकी कोटि उच्चतम है? तो फिफ्टी सेवन में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, नहीं केरल। चलिए देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट क्या बोला जाए फिफ्टी एट में। चलिए वेरी गुड, राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित देशों में किसका लिंग अनुपात विश्व में सर्वाधिक है? जी हाँ, तो कौन सा देश है जिसका विश्व यानी लिंग अनुपात विश्व में सर्वाधिक है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाए, लैटविया का। चलिए आप क्वेश्चन फिफ्टी नाइन देखिए क्या बोला जा रहा है, गेहूं की खेती के आदर्श तापमान कितना होना चाहिए? जी हाँ, तो कितना होना चाहिए? यहाँ पे ऑप्शन में बी बिल्कुल करेक्ट हो जानी, दस डिग्री सेंटीग्रेड से बीस डिग्री सेंटीग्रेड। आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी क्या बोला जा रहा है, चावल धान की खेती संबंधित है। जी हाँ, तो किससे संबंधित है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, नहीं गहन निर्वहन कृषि से। चलिए आप देख लेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन क्या बोला जा रहा है सिक्सटी वन में, रूस के टुंड्रा भाग में रहने वाली आदिम जाति इनमें कौन है? जी हाँ, तो इनमें कौन सी आदिम जाति है यानी रूस के टुंड्रा भाग में रहने वाले? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाने याकूत। आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित राज्यों में किसमें जवाहरलाल नेहरू समुद्री पत्तन अवस्थित है? जी हाँ, तो कौन सा राज्य है? तो ये सिक्सटी टू में ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, यानी सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, नहीं महाराष्ट्र में। चलिए देख लेंगे आप क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में कौन सूचना प्रौद्योगिकी केंद्र है? जी हाँ, कौन सा सूचना प्रौद्योगिकी केंद्र है? तो यहाँ पे सिक्सटी थ्री में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, नहीं बेंगलोर। चलिए आप देख लेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर क्या बोला जा रहा है सिक्सटी फोर में। चलिए राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र है? जी हाँ, कौन विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र है? यहाँ पे right answer option number D हो जाएगा, नहीं पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। चलिए आप इसे देख ले, चलिए आप देख लेंगे इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, और आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन सिक्सटी फाइव का करेक्ट होगा। क्या बोला जा रहा है, इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास के लिए इनमें कौन सा सबसे महत्वपूर्ण कारक है? जी हाँ, कौन सा यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण कारक है वो आपको राइट आंसर बताना है, कौन सा करेक्ट होगा। तो मैं सिक्सटी फाइव में ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड, यानी एक करेक्ट हो जाएगा, यानी कृषि विकास। आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स क्या बोला जा रहा है, उड़ीसा का सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क अवस्थित है। जी हाँ जी हाँ तो कहाँ पे अवस्थित है? तो 66 का ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? यानी ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, भुवनेश्वर में। अब देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 67 क्या बोला जा रहा है, विजयनगर इस्पात केंद्र किस राज्य में अवस्थित है? जी हाँ तो किस राज्य में अवस्थित है? तो यहाँ पे 67 का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ नहीं कर्नाटक में। चलिए आप देख लेंगे क्वेश्चन नंबर 68 और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन 68 का करेक्ट होगा। क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है? जी हाँ कौन चीनी का सबसे बड़ा दूसरा उत्पादक देश है? यहाँ पे right answer option number C हो जाएगा, नहीं उत्तर प्रदेश। चलिए आप देख लेंगे क्वेश्चन नंबर 69 क्या बोला जा रहा है 69 में, इनमें से कौन लौह अयस्क उत्पादक केंद्र है? जी हाँ कौन सा लौह अयस्क उत्पादक केंद्र है? यहाँ पे 69 में ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ नहीं बादाम पहाड़। आप देख लीजिए आखिरी क्वेश्चन आज की इस मॉडल सेट का क्या बोला जा रहा है, इन तेल शोधन शालाओं में कौन उत्तर भारत में नहीं है? जी हाँ तो कौन उत्तर भारत में नहीं है? तो 70 का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ नहीं चेन्नई। तो अब आप लोग बताइएगा कि आप लोगों ने 70 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन के आंसर करेक्ट किए हैं, यानी आपको 70 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन का आंसर पहले से पता था। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आपको अगर क्लास अच्छी लगी हो तो आपको लाइक कर देना, अपने दोस्तों में आपको शेयर कर देना है। और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नहीं आ रहे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। जी हाँ ताकि जितने भी क्लासेस हो सबका नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। और आपने अगर पूरा क्लास नहीं देखा तो आपको पूरे क्लास को देख लेना है। जी हाँ क्योंकि ये क्लास आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ जितने भी मैं क्लास लेके आ रहा हूँ ये सारे क्लास आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको यहीं से बोर्ड एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। और आपने अगर टेलीग्राम चैनल में अब तक नहीं जुड़ा है तो आप लोग लिंक को क्लिक करके जुड़ जाइए, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है और लाइव कमेंट में भी पिन कर दिया। जी हाँ वहाँ पे आपको जुड़ जाना है, जितनी भी क्लासेस होती है सबका लिंक वहाँ पे डाल दिया जाता है और जो भी डाउट्स हो जो भी क्वेश्चन आप वहाँ से डायरेक्टली पूछ सकते हैं। चलिए तो आज की क्लास में बस इतना ही, फिर मिलेंगे हम लोग अगली क्लास में। Till then bye bye, tata, see you on the next class.